तो दुस्तों अक्सर हमारे घरों में जो है ये लेडी बलफ होते हैं ये लेडी बलफ खराब होhostे इस में प्रब्लम क्या थि है कई बार ये flicker करने लगते हैं जैसे के कभी जलेगा कभी बंद हो जाएगा या फिर कभी क्या होता है कि बहुत लिजल ते तो लाइट कम हो जात पहले जो कि मैंने अभी हटा दिये यहां से ठीक है क्योंकि ये चार एडी के खराब हो चुके ये इसलिए यह आ दिया दिया लेकि अभी प्राप्लम क्या आता है रिपेर करने में कि यार ये एलेडी नहीं मिलते अलग से मिलना बड़ा मुश्किल होता है या फिर मिलते तो फ पूरे सर्किट पे एक LED खराब है आप एक को शॉट कर देंगे तो तो यह काम करेगा ठीक है जल जाएगा लेकिन अगर इस तरीके से बनफ लगे होएं जितने भी LED लगे हुए है उसके साफसे में बनाया हुआ है जिसका आउटपुट है यहाँ से जो आएगा ठीक है अब क्या करा आपने के LED कम हो गएं आपर एक दो तिन चाल एक लिदी कम हो गएं और हमने क्या करा है यह सब को शॉट कर दिया अगर शॉट क तो अब प्रब्लम है कि हमारे पास led करेंगे किस तरीके से लगा सकते हैं तो देखिए हमारे ऐसे घरों में डिवाली जो लाइट होती है लगा जाती है। तो निदो झाल कर सकते और इसको ठीक कर सकते हैं बलफ नहीं को बढ़ी का ना चाहिए जब चलता जैसे कि यह लगे हुए इसमें साथ बोल्ट आएंगे यानि कि अगर तीन बोल्ट आकर यहां पर देंगे इस एक काम ही नहीं करेगा इसमें जो है साथ बोल्ट के आसपास आपको इसमें देना पड़ेगा जब जाके यह काम करेगा तो अब साथ बोल्ट में कैसे इस्तमाल कर तो देखिए इन 112 को हम क्या करेंगे एक Nevada में करीब 7 वोल्ट हो जाएर तो हम क्या करेंगगे दो कि अ में करने के बार यह में करने के बाध यह में इसको लगा देंगे तो कैसे करpark मैं आपको बताइता हूं हम पहले साइडमें देतें सका और लफ यहां पर चार लफ हमारी बनकर ताजर हों है तो चलिए इनको पहले के बाद प्रीप कर लगा के फिर प्र पर की टेस्टिंग करेंगे तो दोस्तों अभी इस में देखिए सीरीज बनाने लिए हमको यह भी पत तिर उसके बाद इसको स्रीज करेंगे तो मैंने यहां पर अपनी दोनों मल्टिमेटर की प्रॉब है इन प्रॉब को जो है अपनी DC मशीन से कर लिया वहां पर 3.7 V को set कर दिया है तो अब यहां पर अगर मैं इसको पलड़के लगा तो यहां पर इस तरीके से तो यह काम नहीं कर रही है तो आपको इस तरीके से आप पता कर सकते हैं इसके अंदर कि जिस तरफ यह घ्ल कर चल चल जब लुब एकैम यह लगा रहें इस तरीके से तो यह वाला हमसे हमाई पाजिटिव यह पाईटिव आँगें इंड Barnes & Malia to be a यह दी च्खी है जो हम पाजिटिव को मांक करेंगे यहां-र लिए ए पता कर लेनी है तो देखिए यहां पर हमारी LED भी टेस्ट हो गई है कि LED भारी सारी वरकिंग है और हमने नेगेटिव पॉजिटिव को भी मार कर लिया यहां पर तो अब हमें पास पास चील लेंगे तो देख सकते हैं कि दो एलेडी मेरे पास है यहां पर इसको चील लिया और इधर वाला जो नेगेटिव है तो इसको यहां चील लिया अभी क्या करेंगा मैं इसको ड़नों को मिला करके मैं यहां पर जोड दूगा लगा उप यहां पर लगा सकते हैं और नहीं तो इसको शोल्डिंग कर देंगा तो ज्यादा बहतर रहेगा तो यहां पर यह बीच में यहां पर लगा देंगे और यह हमारा एक पॉजिटिव बन गया तो चलिए बाकी LED को इसको इसी तरीके से बना लेता हूं फिर इस पर कनेक्ट कर देंगे तो देख सकते हैं कि मैंने चारों यहां पर यहां पर लगाया हुआ है मशीन को लेकिन तीन बोल्ट पर यहां पर कोई पी LED यहां पर काम नहीं करेगी और इसको प्लट के लगा के इसको थुरा सा वोल्ट बढ़ा कर देखते है कितने बोल्ट पर लॉट जा रहा है तो इससी तरीके से ने लगाने से पहले यह भी काम कर रहा है तो अभी हमारा जो LED है यह एकदम पर्फेक्ट वरकिंग में है तो इसमें भी दोस्तों नेगेटीब पोजिटिव का ध्यान रखना है कि जो नेगेटीब बाला पॉइंट पर पॉजिटिव पर सोल्ड होगा तो एक बार मैं इस पर सोड़ी कर लेता हूं सर्कृट के उपर तो गाइज हमने देखिए यहां पर कनेक्शन तो कर दिए LED के अब क्या करते हैं जो मैंन कनेक्शन है हमारे यह वाले इन कनेक्शन को बना करके हम पर पर ऑफिर एक बार जो है इसको आउन करके चेक करेंगे कि यह हमारा काम बन रहा है कर दें अब क्या आ करना है हम इसको जला कर देखना है कि यह काम कर रहा है कर नहीं है तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैं यहां पर जो Shelby हाँ लगा दी ए एक मारा यह बलभ यह बलो करना शुरू हो गया एक फिर तो इस तरीकिंच कcular सकते हैं तो इस तरीके जो है आप बड़े आसानी से यहां पर बलफ को रिपेर किया जा सकता है तो यहां पर देखिए मैंने इसको लगा दिया तो अब यहां पर गलो कर रहा है अगर मैं लाइट बंद कर दो तो आपको दिखाए जागा कि काफी कुछ रोश्नी आप अच्छी रोश् आपको ठीक किया सकता है तो उम्मीद है दूस्तों आपको वीडियो पसंद आएकर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा तक ही मेरे सबी वीडियो को नटीश्य आप तक टाम से पहुंशते रहें तो चले फिर मिलते किसी दूसरी वीडियो में किसी ओड़ पिसा तर्तिक लिवान जातम जावत नमस्कार.